So hey guys welcome back to brand new video on the channel मेरा नाम हर्षवर्जन और आज की इस नई वीडियो में आम सभी का बहुत-बहुत सागत है आज की इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए लेके आए हूँ GTA Synanidries Android के लिए Top 5 Cleo Modes गैस एक बात मैं पहले ही clear कर दूँ कि इस वीडियो में जो मैं आपको Cleo Modes दे रहा हूँ यह नए Cleo Modes नहीं है यह पुराने Cleo Modes है लेकिन गैस यह Cleo Modes काफी ज्यादा interesting और अच्छे Cleo Modes है गैस एक बार आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देख लिए अगर आपको Cleo Modes अच्छे लगे तो ही आप डाउनलूट करेगा मरना मत करेगा गैस इस वीडियो में मैं आपको एक एक Cleo Modes के बारे में अच्छे तरह से explain करके समझाऊंगा कि कैसे उसको activate करते हैं और कैसे इसको deactivate करते हैं और कैसे उसको use करते हैं तो गैस आप इस वीडियो को end तक देखते रहे हैं और गैस इन Cleo Modes की installation भी मैं आपको वीडियो के end में बताऊंगा अब बिना time waste की वीडियो को start करते हैं So guys हमारे यहां पर top 5 की list में जो सबसे पहला Cleo Mode है उसका नाम है Shoot Exclusive Cars तो गैस इस mode को यहां पर activate करने के लिए आपको अपना Cleo menu open करना है इसके अंदर आपको ए Cleo cheat मेलेगी Shoot Exclusive Cars तो गैस इसको आपको यहां पर simply क्लिक करके इसको यहां पर activate कर देना है अब guys आपके यहां पर map के नीचे आपको cross का icon देखर होगा तो guys यहां पर आपको किसी भी car के आगे जाकर इसको क्लिक कर देना है तो guys आपने देखा कि यहां पर CJ के पीचे से होकर एक vehicle यहां पर shoot हो रहा है जिससे guys जो भी आगे कोई vehicle उनको वो blast कर देते हैं यह देखिए तो guys मैंने आपको बता दिया है कि आप कैसे इस clear mode को activate करोगे और कैसे आप इसको use करेगे तो guys अब मैं आपको यहां पर बता देता हूं कि आप कैसे इसको disable कर सकते है तो guys सबसे पहले आप इसको यहां पर थोड़ा से जूम कर दीजिए अब guys आपको अपने सीजीपैस से क्लिक करके थोड़ा से यहां पर उपर की साइड में कर देना है तो guys अप यहां पर दिख सकते हैं हमारे यहां पर जो cheat था वो disable हो चुका है अब guys आपको यहां पर जो personal bike जो cheat है इसको आपको यहां पर select कर लेना है तो guys उसके बाद गैसे आप देख सकते हो आपके आगे एक bike यहां पर आ जाएगी तो guys आपको simply इस bike पर बैट जाना है अब guys इससे effect यह पड़ेगा अब जैसे कि आप यहां पर bike चला रहे हो तो guys अब आप जैसे इस bike से guys आप यहां पर खूच जाओगे तो यह bike guys यहां पर गूम फिरकर वापस आपके पास आकर simply खड़ी हो जाएगी यह देखी guys guys गैस मैं आपको एक बाद यहां पर फिर से करके दिखा देता हूँ so guys अभी आपने देखा कि यह bike आकर फिर से यहां पर मेरे पास में यहां पर आकर खड़ी हो गई है तो guys मैंने आपको बता दिया कि आप कैसे इस mode को activate कर सकते हैं और कैसे आप इस mode को use कर सकते हैं तोगेस अब मैं आपको यहां पर बता देता हूँ कि आप कैसे इस mode को disable करेंगे तोगेस आपके map के नीचे आपको एक हाथ का icon दिखरागा है आपको simply इस पर क्लिक करना है और आपको यहां पर mode disable हो जाएगा तोगेस अब हम बढ़ते हैं हमारे third clue mode की तरफ तोगेस हमारे आपर जो third clue mode है उसका नाम है force field तोगेस इस mode को यहां पर use करने के लिए आपके पास एक car होना जरूरी है तो मैं आपर जल्दी से एक car ले लेता हूँ तोगेस अभी आप देख सकते हो मैंने आपर एक car ले ली है तोगेस अब आपको अपनी screen पर एक chart दिख रहा होगा तोगेस अब आपको simply उस chart को देख कर अपने game की screen पर 3 और 7 एक साथ प्रेस करें है तो मैं आपर प्रेस कर दीता हूँ उसकी बाद किस आप देख सकते हो कि मेरे सामने जो भी वाइकल आ रहे हैं वो वापस यहां पर उड़ रहे हैं सामने की तरफ ही तो किस इससे एफेक्ट यह पड़ता है कि आपके कार में से एक फोर्स पावर निकलती है जो कि सामने जो भी वैकल आ रहा है उनको इल्टी दिशा में उनको यहाँ पर भेज रही है तो कैस यह भी काफी जफी अच्छा और इंट्रेस्टिंग कलिव मोड है तो अगर आप इसको डाउनलोड करना चाहते है तो आप इसको भी डाउनलोड कर सकते हैं तो किस अब आपको इस mode को यहां पर disable करने के लिए आपको अपनी screen पर मैं आपको यहां पर फिर से चार्ट दिखा रहा हूं तो किस अब आपको अपनी screen पर यहां पर फिर से एक और साथ प्रेस करना है तो किस देख लीजिए यहां पर यह रहा एक और साथ है निए भी उसका तो नफी चाहिए है तया है अब यहां से आपका ग्म एक्दम नौर्मलीट हो जाएगा तो ऑम बढ़ते हमारे फोर्टख्लियो मोड की तरफ तो गैस हमारे यहाँ पर जो fourth clue mode है उसका नाम है never fall from bike इस mode में basically होता गया है कि जैसा कि अभी आप gameplay में देख रहे हैं मैं यहाँ पर चाहे कितनी भी speed में bike चलाओ या फिर मैं चाहे कितनी भी speed से जब आगर किसी भी building से टक रहा हूँ तो मैं यहाँ यहाँ पर बाइक से नहीं गिरूंगा फिर चाहरा मैं किसी building से भी यहाँ गड़ जाओ या फिर किसी भी तरह से मैं यहाँ बाइक से नहीं गिरूंगा Gagne Zman filmmaking आपको पने i比較 करम और एक आपको मैं चार्ट दिखा रहuju फिर से तो यस उस चार्ट को देखounty आपको आपKO आपने गेम के स्कृन का आपको पर की इक और साथ एक साथ प्रेस ब्यार भला चाले हुआ अशके आपको करके दिखा देता हूं यह देखिए कैस में यहां पर 1 और 7 एक साथ प्रेस करता हूं और गईस यह देखिए CJ ने यहां पर एक पेड़ उगा दिया है अब गईस आपको यहां पर फ्रेस करना है एक और आठ गई था फिर से वो चार्ट देख लिए एक बार अपकेस आपको अपने स्क्रिन पर एक और आठ एक बार प्रेस करना है यह देखें यहाँ पर यह इसमें एक और टाइप कर यहाँ पर पेड उगा दिया नया अबगेश यहां पर मैं थोड़ा और आगया था हूँ, आपको यहां पर 1 और 9 एक साथ प्रेस करने हैं यह देखे, तो किस इस मोड में आप टोटल 3 तरके, 3 से 4 तरके आप इसमें पेड उगा सकते हैं, तो किस यहां पर जो 3 नमबर से यह वो मैंने आपको बता दिये हैं बहुत ज़रूरी है अगर आपको पता नहीं है कि GT San Andreas में cheat menu कैसे install करे तो मैंने इस topic पर एक already video बनाया था उसमें मैंने आपको बताया था कि आप कैसे GT San Andreas game में cheat menu install कर सकते हैं तो मैं उस video का link आपको इस video की description box में दे दूँगा उसकी बाद कैसे आपको यहां पर mod की file पर एक बाद क्लिक करना है second option extract here अपको यहां पर password मांगेगा तो कि आपको यहां पर password डाल देना है उसकी बाद कैसे आपको ok के button पर क्लिक करना है अपको यहां पर file extract हो जाएगी तो आपको फोल्डर में लेगा तो आपको इक फोल्डर में लेगा com.rockstargames.gts से इस folder को यहां से simply cut कर दीजिए और अपनी device memory android और data के folder में ले जाकर इसको paste कर दीजिए guys मैं इसको यहां पर already paste करके रखा था इसलिए guys मेरे से replace मांग रहा है उसके बाद guys आप जैसे ही अपने game को open करोगे तो आपको अपने game में यह clear modes install ही मिल जाएंगे so guys आज की इस video में बस इतना ही अगर आप कोई video पसंद आए तो इस video को please एक like कर दीजिगा और अगर आप हमारे YouTube चैनल पर ने हो तो चैनल को subscribe करके पास के bell icon पर click कर दीजिगा तकि जब भी मैं कोई new video upload करूँ तो आपके पास notification पहुंच जाए अगर guys आपको कोई भी problem है तो आप मुझे comment करके बता दीजिगा तब तक के लिए अपना ख्याल रखें और इस mod को enjoy करें bye bye